हेलो दोस्तों, मेरा नाम प्रदीप कुमार और आप देख रहे हैं ABC for you YouTube channel. इस वीडियो में हम बात करेंगे कि किसी भी इमेज का background कैसे रिमूव कर सकते हैं और उसके जगह पर आप अपना मनपसंद का background कैसे लगा सकते हैं। तो चलिए अपने टॉपिक की ओर बढ़ते हैं। तो सबसे पहले photoshop ओपन कर लीजिए, जो भी वर्जन हो आपके पास वो ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद आप उस इमेज को ओपन करेंगे जो इमेज का आप background रिमूव करना चाहते हैं या फिर चेंज करना चाहते हैं। तो इसको हम photoshop में ओपन कर लेंगे। तो ये हमारे पास पिक्चर है, तो ये अब भी है, ये आप देख सकते हैं। उसके बाद देखिए सिंपल स्टेप आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले आपको ये सिलेक्ट करना है मैजिक वॉन्ड टूल, इसका शॉर्टकट की है डब्लू। तो इस टूल को आपको सिलेक्ट करना है और उसके बाद यहाँ से आपको ये सिलेक्ट आप देख सकते हैं। तो ये अच्छे से नहीं हुआ है, हम इसे अच्छे से कैसे करेंगे तो आपको कीबोर्ड में शिफ्ट की को होल्ड करना है और उसके बाद आपको यहाँ से इस तरह से आपको एरिया, जैसे कि शिफ्ट की प्लस शिफ्ट की प्रेस करेंगे तो ये देखिए माउस का जो पॉइंटर है वो चेंज हो जाएगा। अभी सर्कल में है तो प्लस आ जाएगा, देखिए ये। तो इस तरह से आप शिफ्ट की को होल्ड करेंगे और जहाँ जहाँ भी आपको सिलेक्ट करना है वहाँ वहाँ आपको सिंपल माउस से क्लिक करते जाना है। तो ये पिक्चर जो है background है वो ऑटोमेटिक सिलेक्ट होता जाएगा, ठीक है। इतना सिलेक्ट हो जाने के बाद अब आप क्या करेंगे, अब देखिए यहाँ एक देखने वाली समझने वाली बात है। तो यहाँ देखिए ये जो शेप है ऑब्जेक्ट है इस पे भी सिलेक्शन हो गया है, तो इसको हम हटाना चाहते हैं। तो हटाने के लिए आपको कीबोर्ड में डब अल्ट प्रेस करना है। तो यहाँ देखिए माइनस का सिंबल आ गया, बस इसको क्लिक कर लेना है। बस आपको एक टूल के माध्यम से आपको दिखा रहा हूँ background change करके। तो यहाँ से अब ये हो गया। अब आप इसे क्या करेंगे, कंट्रोल जे करेंगे या फिर मास्क भी अप्लाई कर सकते हैं। तो हम कंट्रोल जे करते हैं यानी डुप्लीकेट कर लिए। अब ये हमारा देखिए ये एक सॉरी यहाँ से हमें इस ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करना है। तो हम क्या करेंगे, कंट्रोल शिफ्ट आई करेंगे तो ये ऑब्जेक्ट सेलेक्ट हो जाएगा। अब हम कंट्रोल जे करेंगे तो अब हमारा ये ऑब्जेक्ट ये कटआउट अलग बन गया दो लेयर में। अब देखिए क्या करना है, ये तो हो गया। अब इसमें जो भी आप background लगाना चाहते हैं तो सबसे पहले तो आप इसे चाहें तो P N B, P N G file होता है उसमें आप सेव करके रख सकते हैं। और अब देखिए ये तो background रिमूव हो गया। अब इसके जगह पर आप दूसरा background अपना मनपसंद का वो कैसे ऐड कर सकते हैं, तो आपके पास जो पिक्चर है उसको आप यहाँ से आ, क्या करेंगे, ड्रैग ऑफ ड्रॉ करेंगे। यहाँ से ये वाला background है तो इसको हम photoshop में ऐड कर लेते हैं। ऐड करने के बाद यहाँ से आप अपने पिक्चर के अनुसार बड़ा छोटा कर सकते हैं। और ये जो इमेज है इस इमेज के नीचे लाके छोड़ देना है। ये देखिए तो ये आपका background इस तरह से चेंज हो गया। और भी है, और भी जैसे आपका मनपसंद जो भी background हो, जैसे ये वाला background है बस आपको यहाँ इसके जगह पर रिप्लेस कर देना है, आपका ये इसमें हो जाएगा, ऐड हो जाएगा। और ये देखिए काफ़ी परफेक्ट। अगर background को ब्लर करना चाहते हैं तो वो भी मैं अभी बता देता हूँ। तो हम यहाँ से ये फ्लावर वाला background है या फिर ये background है तो इसको भी हम इसमें ऐड कर लेते हैं। आपको दिखा रहे हैं बस आपको एक बार, और मैंने आपको क्या बताया एक टूल से इसको हटाने के लिए, background रिमूव करने के लिए। तो इस तरह से आप जो भी background लगाना चाहें लगा सकते हैं, आप देख सकते हैं। मान लीजिए इस background को थोड़ा ब्लर करना चाहते हैं, जैसे इस समय ट्रेंडिंग में चल रहा है background ब्लैक ब्लर, तो ब्लर करने के लिए आपको जाना है फिल्टर में और यहाँ से ब्लर और यहाँ से गाउजियन ब्लर। गाउजियन ब्लर पे आपको सिलेक्ट करना है और यहाँ से जो रेडियस है वो बढ़ाएंगे तो ये background change होता जी दिखेगा। तो यहाँ कुछ यहाँ लोडिंग लेगा और यहाँ अभी आप देख सकते हैं ये हाई क्वालिटी का इमेज है, इसीलिए नहीं पता चल रहा है। अब देखिए इसको ज़्यादा ब्लरनेस करना होगा तब ये दिखा। तो इसी तरह से आप जो भी background change करना चाहें कर सकते हैं। ये था आज का टॉपिक। आज हमने क्या सीखा इस वीडियो में, हमने क्या सीखा, background को रिमूव करना और जो background मैंने रिमूव किया उसके जगह पर दूसरे background को ऐड करना। जो भी आप मनपसंद से ऐड करना चाहें वो हमने सीख लिया। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी टॉपिक के साथ।